Ranbir Kapoor और श्रद्धा कपूर की फिल्म Tu Jhoothi Main Makkaar को आज Box Office पर तीसरा दिन चालू है और फिल्म ने अपने तीन दिनों में काफी बेहतरीन कलेक्शन कर रही है और ये Box Office पर शायद बॉलीवुड की तरफ से एक और सक्सेस फिल्म मिलने वाली है। आपको बता दें कि Tu Jhoothi Main Makkaar का जो बजट है वो अभी भी डिक्लेयर नहीं किया गया है और इस फिल्म को Worldwide total screen में लगभग साढ़े तीन हजार स्क्रीन पर रिलीज भी किया गया है। तो इस वीडियो में बात करेंगे Tu Jhoothi Main Makkaar के टोटल तीन दिनों के India नेट कलेक्शन के बारे में और साथ ही साथ बात करेंगे कि इस फिल्म ने दुनिया भर से कितना कलेक्शन किया। इसीलिए वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहे और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। बात करें अगर Tu Jhoothi Main Makkaar के टोटल Box Office Collection के बारे में, आपको बता दें कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन इतना बेहतरीन ओपनिंग ली कि पिछले हफ्ते रिलीज हुई सेल्फी और शहजादा के life time box office collection को भी बीट कर दिया। जी हाँ, इस फिल्म ने अपने पहले दिन India नेट कलेक्शन किया पंद्रह करोड़ तिहत्तर लाख रुपए, जिसका इंडिया ग्रॉस जाता है अट्ठारह करोड़ साठ लाख रुपए। वहीं पहले दिन Worldwide कलेक्शन किया था फिल्म ने बाईस करोड़ पचास लाख रुपए। वहीं इस फिल्म ने सेकेंड डे और सेकेंड डे नॉर्मल होने के कारण इस फिल्म ने काफी ज्यादा ड्रॉप देखने को मिला। ड्रॉप नहीं बोल सकते, लेकिन पहले दिन के ओपनिंग के हिसाब से दूसरे दिन का जो कलेक्शन है वो काफी कम है। तो ये फिल्म दूसरे दिन India नेट कलेक्शन कर रही है नौ करोड़ रुपए, इंडिया ग्रॉस कर लिए दस करोड़ सत्तर लाख रुपए। Worldwide दूसरे दिन का था पंद्रह करोड़ रुपए। तो कलेक्शन के हिसाब से दूसरे दिन भी काफी स्ट्रांग है, बट पहले दिन के मुताबिक दूसरे दिन काफी ड्रॉप देखने को मिला। वहीं तीसरे दिन यानी आज शुक्रवार होने के कारण फिल्म में हल्की सी ग्रोथ मिली दूसरे दिन के कंपैरिजन में। और तीसरे दिन आज लगभग फिल्म India नेट कलेक्शन कर रही है दस करोड़ का, जिसमें इंडिया ग्रोस हो जाता है बारह करोड़ का। वहीं Worldwide कलेक्शन कर लेगी तेरह करोड़ पचास लाख रुपए, जिसके साथ फिल्म का टोटल तीन दिनों का इंडिया नेट हो जाता है चौंतीस करोड़ तिहत्तर लाख रुपए, इंडिया ग्रोस हो जाता है इकतालीस करोड़ चालीस लाख रुपए। वहीं Worldwide कलेक्शन तीन दिनों का हो जाता है इक्यावन करोड़ रुपए। तो फिल्म ने काफी शानदार कमाई की तीन दिनों में और फिल्म ने पचास करोड़ का भी आंकड़ा क्रॉस किया। तो आने वाले ये तीन से चार दिनों में अपने फर्स्ट वीक में ये फिल्म लगभग सत्तर से अस्सी करोड़ का Worldwide कलेक्शन कर लेगी। डेफिनेटली फिल्म Box Office पर एक सक्सेस हो सकती है। आपकी क्या राय कमेंट करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं और भी ऐसे रिलेटेड वीडियोस आपके लिए लाता रहूं। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।